चे मातागी दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागते महाकाली भगतियान यूटुक चैनल में तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ गुप्त नवरात्री में भूल से भी ना करें ये चार काम वरना माता काली आप से हो जाएगी नराज जीवन में आपका कोई काम नहीं बनेगा जी हाँ भक्तो चार गलतिया बता रही हूं जिसे के आप सभी को पता हैं गुप्त नवरात्रे चल रहे हैं और इसी गुप्त नवरात्रों के चलते दोरान यदि आप ये चार गलतिया करते हैं तो आप से माकाली हमेशा के लिए हो जाएगी नराज उसके बाद आपका कोई भी काम नहीं बनने वाला और भक्तो आप लोग मेरी आवाज सुनके सोच रहे होंगे कि कुछ तो आवाज में डिफैक्ट हो रहा है तो मेरी थोड़ी सी तवियत डाउन है तो उसी की वज़ा से आवाज में आपको थोड़ा दिक्कत दिख रही होगी लेकिन जो मैं गलतियां आपको वीडियो के माध्यम से बताने जा रही हूं ये ऐसी गलती है कि अगर आपने अंजाने में जाने में भी कर दी तो समझ लो कि चाए गुप्त नवरात्रे हूं चाए चेत नवरात्रे हूं या फिर सर्दिय नवरात्रे हूं कोई से भी नवरात्रे हो अगर नवरात्रों के समय आप ये गलतियां करेंगे तो जीवन में कभी भी देवी शक्ती की किरपा को नहीं प्राप्त कर सकते और वलकि देवी शक्ती आप से हमेशा के लिए नराज हो जाएगी और उसके बाद जो भी मनोकामना माता से मांगेंगे वो आपकी कभी पूरी नहीं होगी तो मैं आपको सब कुछ वीडियो के माध्यम से बताऊंगी और बताने से पहले एक छोटी से रिक्वेश्ट आप से करना चाती हूँ अगर आप लोग महाकाली भगत ग्यान यूटुब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब टू लाइक, सेर, कमेंट जरूर कर लेना और बेल आइकन को ओल पे सेट कर लेना ताकि अमारी जो भी न्यूब वीडियो आए उसका नोडिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भगतों के पास पोचें तो देखिए भगतों गुप्त नवरात्रे चल रहे हैं और नवरात्रों की धेरशारी शुब कामना आप सभी भगतों को मेरी तरब से तो मैं चार गलतियां बतारी हूँ जो आपको कभी भी भूल से नहीं करनी हैं अगर मान लीजे ये चार गलतियां आप कर भी देते हैं तो जीवन भर मा काली आपसे नराज रहेगी और ना ही आपका कोई काम सफल होगा फिर चाहे आप कित ने भी मंदर जाप कर लेना तो पहली गलती बतारी ध्यान से सुन लो बारीकी से समझ लो भूल से भी आपको कभी नी करनी नवरात्रों के समय पहली गलती ये है चाये देखी नवरात्रे के बर्त करो या मत करो लेकिन अगर गुप्त नवरात्रों में ये गलती करोगे तो देवी आप से नराज हो जाएगी चाया फिर किसी भी देवी के भक्तों हो काली मा के हो, दुर्गा मा के हो, किसी भी देवी के भक्तों हो पहली गलती ये है कि नवरात्रों के दुरान हाप लोगों को मा काली को साथ विक भोग लगाना है मैंने काफी सारे भक्तों को देखा है कि नवरात्रों के दुरान माता को साथ विक भोग नहीं लगाते हैं और तामसिक भोग लगाते थे जैसे कि सराब भी चड़ा देते हैं ठीक है तामसिक भोग में और माता को बकरी की कलेजी भी चड़ा देते हैं और माता को मुर्गी की भेट भी चड़ा देते हैं मैंने कई ऐसे लोग देखें अपने आँखों के सामने तो इसलिए मैं आपको यही सतर करना चाहूंगी कि आप माता को नवरात्रों के समय सात्विक भोग ही लगाएं नीमू, जैफा, लोंग, बतासे, मीठा पान, मीठाई, पेड़े ये सब चीजों का भोग लगाएं बाकी जो तामसी भोग होता है वो बिलकुल भी भूल से ना लगाएं ठीक है पहली गलती ये आपको कभी तेल का दिया जलाया है या फिर देसी घी का दिया जलाया है तो आपको पूरे नवरात्रों तक हमेशा माता का सरसो के तेल का दिया ही जलाना है ऐसा नहीं कि आज आप सरसो के तेल का जला रहे हैं और कल आप देसी घी का जला रहे हैं तो ये गलती करोगे तो माता आपसे न में अगर माता सी कोई भी मनुकामना मांग रहे हैं या कोई भी अर्दास अर्जी आपने माता के चर्णों में लगाई हुई है तो उस समय आपको क्या गरना है जब आपने अर्दास अर्जी अपने घर में माता के लगाई है या कोई मनुकामना मांग रहे हैं तो मा काली को सूखे गोले की भेट दो गए तो ही मनोकामना और जियरदास पूरी होगी सूखे गोले की भेट नहीं दो गए तो माता आपकी कोई मनोकामना नहीं पूरी करने वाली और उसी के साथ साथ माता आपसे जीवन भर के लिए नराज हो जाएगी और आपको इतना तो पता ही कि से काम करो ही मत और चोथी गलती यह है कि नवरात्रों के दुरान अगर आप अपने घर में पूजा पाट कर रहे हैं तो आपको घर में ही पूजा पाट करनी है भार नी करनी पीपल के पेड़ पे पूजा नी करनी है ना ही चोराय के आसपास जाना है आपको और ना ही आप लो की जो सेवा होती है वो घर घर की होती है भार की नहीं होती है अगर आप भार जाकर करेंगे तो माता इसको मंजूर नहीं करती है तो भक्तों अगर ये चार गलती जीवन में कभी भी करते हो तो मा काली आप से हमेशा के लिए नराज हो जाएगी फिर आप उसके बाद ऐसे ही रह जाएंगे तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए